Hello friends, welcome to my channel Nishtha home kitchen. Friends, कितने भी पुराने से पुराना मोटापा हो या कमर की चर्बी हो या हाथ की चर्बी हो या पेट की चर्बी हो, बिल्कुल आसानी से ख़त्म किया जा सकता है। शरीर में जमे हुए मोटापे को बिल्कुल मोम की तरह ये पिघला देगा। तो चलिए इस नुस्खे को बनाते हैं, लेकिन इससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में दी हुई छोटी सी बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दीजिए, जिससे मैं कभी भी वीडियो डालूं उसकी नोटिफिकेशन आप पर तुरंत पहुंच सके। चलिए इस नुस्खे को बनाते हैं। ये हमारे किचन में इस्तेमाल होने वाले खाने के स्वाद को तो बढ़ाता ही बढ़ाता है, या हर छौंक में इस्तेमाल होने वाले छोटे छोटे दाने जो हैं, जो हमारे मोटापे को पिघलाने में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं। ये कितने भी पुराने से पुराना मोटापा हो, कमर की चर्बी हो या पेट की चर्बी हो, बहुत ही आसानी से ख़त्म कर देता है। आयुर्वेद में अजवाइन को औषधि कहा गया है। अजवाइन में बहुत सारी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज होती हैं। यदि आप इस तरह से अजवाइन का इस्तेमाल करेंगे तो बहुत सारी बीमारियां जड़ से ख़त्म हो जाएंगी और शरीर में जमे हुए मोटापे को ये तेज़ी से ख़त्म कर देगा। अजवाइन बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। ये किसी के पेट में बने हुए गैस्ट्रिक प्रॉब्लम को बहुत ही आसानी से दूर कर सकता है। यदि किसी को थायराइड की प्रॉब्लम हो तो उन्हें अजवाइन का पानी पीना चाहिए, जिससे थायराइड बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। यदि किसी को डाइजेशन की या कॉन्स्टिपेशन की या एसिडिटी की प्रॉब्लम हो तो वो उसको भी ख़त्म कर देगी। और यदि किसी को दांत खाज खुजली की भी प्रॉब्लम हो उसको भी ख़त्म कर देता है ये। इस ड्रिंक को यदि किसी के पेट में दर्द है तो वो लोग ले सकते हैं, या स्किन डिजीज़ है तो उनके लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद है। और यदि शरीर में फोड़े फुंसी या दांत खाज खुजली वाले भी ले सकते हैं, हाई बीपी वाले भी ले सकते हैं, थायराइड वाले पेशेंट भी ले सकते हैं। और इसको सुबह खाली पेट ही लेना है, कुछ खाने से लगभग 20 मिनट पहले इस ड्रिंक को पीना रहता है। यदि आप इस ड्रिंक को सुबह सवेरे कुछ खाने से पहले पीते हैं तो बहुत ही लाभकारी है ये। और इस ड्रिंक को बनाने के लिए यहाँ पर हम मीठे नीम के कुछ पत्ते का इस्तेमाल करेंगे। ये मीठे नीम के पत्ते अधिकतर खाने के स्वाद को बढ़ाने में किया जाता है। इसके अलावा यह बहुत ही फायदेमंद है। इसमें पोषक तत्व तो पाए जाते हैं। इसमें calcium, protein, iron, folic acid, vitamin B one, vitamin B two और विटामिन सी ये पोषक तत्व तो पाए जाते हैं। और इसमें antioxidant, anti diabetic and anti microbial जैसे गुण पाए जाते हैं। यदि हम कढ़ी पत्ता का सेवन सुबह सुबह करते हैं तो बहुत सारे इसके फ़ायदे होते हैं, जो वज़न को कम करने में बहुत ही फ़ायदेमंद है। और कढ़ी पत्ता में ऐसे गुण पाए जाते हैं जो हमारे बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करता है।
और जिससे ब्लड शुगर भी कम हो जाता है, जिससे ब्लड शुगर कंट्रोल में रहता है और इसलिए ये तेज़ी से वज़न को कम करने में बहुत ही सहायक होते हैं। और यहाँ पर एक हम बर्तन ले लिए हैं और जिसमें 10 से 12 कड़ी पत्ते को तोड़ लेंगे और तोड़ने के बाद इसमें पानी डाल के और इसको अच्छे से धुल लेंगे, जिससे इस पे धूल गंदगी हो वो अच्छे से निकल जाए। तो यहाँ पर कढ़ी पत्ते को हमने अच्छे से वॉश कर लिया है। ये जो मीठा नीम होता है यह हमारे वजन को कम करने में तो बहुत ही फायदेमंद होता ही होता है, क्योंकि मीठे नीम में बीटा कैरोटीन या प्रोटीन होता है। इसके साथ साथ यह हमारे शरीर को डिटॉक्स करता है और हमारे हेयर फॉल्स को भी ये रोकता है और ये हमारे शरीर में पाचन को फिट करता है, मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करता है। अब हम यहाँ पर अजवाइन जो लिए हुए हैं इसको हल्का सा रोस्ट कर लेंगे, जिससे अजवाइन का टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने पैन में अजवाइन को डाल लिया और गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे और बिल्कुल लो फ्लेम पे हल्का सा रोस्ट करना है। आप यदि इसी तरह कच्चा खाना चाहें तो वो भी बहुत ही फ़ायदेमंद है, लेकिन इसका टेस्ट थोड़ा सा अच्छा लगने लगता है रोस्ट करने पर। तो यहाँ पर मैंने अजवाइन को हल्का सा रोस्ट कर लिया है। अजवाइन को बिल्कुल हल्का सा रोस्ट करना है, जिससे इसके पोषक तत्व तो इसी में बने रहें। और अजवाइन हमारे शरीर को डिटॉक्स करती है, जिससे विषैले तत्व को बाहर निकालती है। अजवाइन को हल्का सा रोस्ट करने के बाद यहाँ पर खलबट्टा लेंगे और खलबट्टे के अंदर अजवाइन को डाल के और इसको हम बारीक कूट लेंगे। ये इसको कूटने से इसके जो पोषक तत्व हैं ये हमारे शरीर को पर्याप्त मात्रा में मिल सके। तो यहाँ पर अजवाइन को हमने कूट लिया है। गर्म पानी में ये ड्रिंक बनाएं और खाली पेट हो तभी लेना चाहिए। ये ब्लड शुगर को, मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करता है और थकान को दूर करता है और दिन भर आपको एनर्जेटिक फील करेगा। यदि आपके सिर दर्द, माइग्रेन में भी बहुत ही फायदेमंद है और दिल की बीमारी को भी दूर करता है और अजवाइन जोड़ों के दर्द में फायदेमंद है और यूरिन की प्रॉब्लम को दूर करती है। अजवाइन बंद नाक को खोलती है और मोटापे को और जमी हुई चर्बी को पिघला देती है। अजवाइन को आयुर्वेदा में औषधि कहा गया है। तो यहाँ पर ये ड्रिंक बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन ले लेंगे और इस पैन के अंदर हम एक से डेढ़ गिलास पानी ले लेंगे। और यहाँ पानी लेने के बाद इसके अंदर ये जो हम कड़ी पत्ता लिए हैं इसको हम 10 से 12 पत्तियाँ ले लेंगे और इस पानी के अंदर डाल देंगे और इसको हल्का सा गर्म होने देंगे। तो ये देखिए यहाँ पर पानी गर्म हो गया है और पानी का कलर चेंज होने लगा है। अब इसके अंदर हम अजवाइन डालेंगे। तो यहाँ पर हमें एक छोटे चम्मच अजवाइन का इस्तेमाल करना है। तो इस चम्मच से हम एक चम्मच यही कुटी हुई अजवाइन को इस पानी में डाल देंगे और इस पानी में अजवाइन डालने के बाद इस पानी को हम अच्छे से उबालेंगे।
तो यहाँ पर ये देखिए पानी उबलने लगा है और पानी जब एक से दो मिनट तक अच्छे से उबल जाए तब इस पानी को हम छान लेंगे। तो यहाँ पर पानी अच्छे से उबल चुका है और इसको हम यहाँ पर एक गिलास लेंगे और इसमें छान लेंगे और ये ड्रिंक बनके तैयार हो गई है। ये हमारे शरीर में जमी हुई चर्बी को दूर करता है और लटकते हुए पेट को जड़ से ख़त्म कर सकता है। यदि आप इस तरह से ड्रिंक बना के और इसको रोज़ाना इस्तेमाल करेंगे तभी ये ख़त्म होगा। यदि आप बीच-बीच में इस ड्रिंक का इस्तेमाल करेंगे तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा और ये कब्ज जैसी समस्या को दूर करता है। इसके अलावा जिन्हें गैस की प्रॉब्लम रहती है, उन जिनका पेट साफ नहीं होता है, उन्हें ये ड्रिंक का सेवन करना चाहिए। अजवाइन को खाने से डायबिटीज़ जैसे बीमारी भी ठीक हो जाती है और इससे हार्ट अटैक जैसी प्रॉब्लम कम हो जाएगी। और जो लोग बहुत ज़्यादा मोटापे से परेशान हैं उन्हें इस अजवाइन के ड्रिंक के पानी का सेवन करना चाहिए। ये अजवाइन बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। यदि अजवाइन को हमने जो कूट के रखा है इसको चुटकी भर लेके और इसके अंदर हम एक चुटकी हींग और मिला दें और इसमें थोड़ा सा काला नमक मिला के इसको यदि फाँक लेते हैं तो इससे पेट में होने वाली गैस्ट्रिक प्रॉब्लम दूर हो जाती है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप ये ड्रिंक बना के और इसका सेवन यदि रोज़ाना करते हैं तो इससे मोटापे को तो आप जड़ से ख़त्म करेंगे, साथ साथ शरीर में होने वाली बहुत सारी बीमारियों से भी छुटकारा पाएंगे। तो इस तरह से ड्रिंक बनाकर आप इसका सेवन करें। और यदि आपको यह ड्रिंक बनाने का तरीका पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और जानने वालों के साथ शेयर करिएगा और कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कैसा लगा। Thank you friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, thanks for watching.